हलो फ्रेंट्स नमस्कार और विल्कम टू शमाधान साथियों अमीद है कि आप सब अच्छे होंगे और स्टड़ी भी अपकी गंटेडिवी चल रहे होगी साथियों बिहार इससी ब्रेकिंग नुज यहां पर है यहां पर confusion है उसको क्लियर करेंगे साथि साथ इसके बारे में हम लोग जानेंगे इस भरती के बारे में तो साथियों इसका जो CGL 4 वेकिंशी है इसको लेकर के नई निमावली जारी कर दी गई है और सरकार पूरी ततपर है कि जल्द से जल्द इस वेकिंशी को कंप्लीट किया जाए चतुत असनातक अस्तर यह परिच्छा के लिए तो यहां पर जो नई निमावली है उसके साथ ही यहां पर बहुत सरा कंफूजन भी क्रियेट हुआ है अब कंफूजन कहीं से भी हो हम उसको यहां पर आपको दूर करेंगे एक भी कंफूजन नहीं बचेगा तो यहां पर इसी करम में आता है पहला कंफूजन जो है यह कि BSSC नहीं लेगी परिच्छा अब BPSC दोराय उजिद ले जाएगी इस में जानेंगे मतलब एक अधिकारी के नाम से जाना जाएगा इनको अपसहाय के नाम से नहीं जाना जाएगा यह इस पर मुहर लग चुकी है और जो तिसरा अपडेट है कि यह भरती कब तक आएगी और कितने पोस्टों पर आएगी तो चलिए सबसे पहले तो आज हम लोग नहीं मौली को समझते हैं और उसी करम में सारे डाउट्स को एके करके किलियर करते चलेंगे जैसा कि यहां पर देखेंगे साथी वह बिहार गजट है असधारनंक बिहार सरकार दौर प्रकासित और यह 17 नूम्बर का है दोज़ट यानि दो दिन पहले का तिन दिन पहले का यह गजट है इसको प्रकासित किया गया था तो यहां पर यह देखेंगे नीचे यहां पर सभी अद्शुचना बिहार राजपाल का दिस से जारी किया गया है और यहां पर देखेंगे तो बिहार सचिवाले सेवा संसुदन अधनियम 2023 साथियों आज बात करने वाले हैं चक्चु पब्लिकेशन के द्वारा द्वितिये इंटरस्तरिये संजुक परतुक्तिया परिछा बी एससी के लिए 24 के लिए यहां पर सेट्स त्यार कियेंगे हैं जिसमें आपको 15 प्रेक्टिस सेट मिल जाएंगे 300 प्रिपर्स मिल जाग तो इस बुक को जरूर पर्चस करें लिंक डिस्क्रिप्शन में या आपने नजदी की बुकेश्टियर को विजिट कर सकते हैं इसके अलावे चक्षु पब्लिकेशन की अन्या कंपटेटिव बुके जारी की जाती है तो यहां पर इस बुक को पर्चस करके अपने त्यारी को मजबुत कर सकते हैं तो जैसे कि यहां पर देखेंगे बिहार सर्चवाले सिवा संसुधन अधिनियम 23 अब कंफुजन जो है इसके साथ ही हम लोग इलियर करते चलेंगे जैसे कि बिहार सर्चवाले सिवा अधिनियम przeस्तामरा चुकि बिहार सचिवाले सिहा के सहाइक का पदनाम सहाइक से सहाइक प्रसखा पतादिकारी किया जाना है इसलिए बिहार सचिवाले से वाधिनियम दुजरसाथ में संसुदन किया जाना अवश्यक है देखें किसी भी पोस्ट का नाम में बदलाव किया जाता है या उसी ग्रेड में बदलाव किया जता है तो उसको संसोतर करना पड़ता है और यहाँ पे जो अभी सची वाले सहाइक है यानि सहाइक उसको बला जाता है और बहुत पहले से यह मांग आ रही है क्योंकि आप देखेंगे पड़ुसी राज्य में भी जैसे जरखंड है तो वहाँ पे भी इसको सहाइक नहीं बलकि A.S.O की रूप में जाना जाता है यानि असिस्टेंट सेक्शन अफिसर की रूप में जाना जाता है और यह वर्टसो से मांग थी बिहार में भी करमचारी हो कि भाई जब यह सेम ग्रेट पे का जौब है और सभी राज्यों में बलकि केंद्र में भी सेंटर गोर्मेंट में देखेंगे तो इसको A.S.O ही बला जाता है जो सिजील की बरती होती है तो अब बिहार में भी इसको फैनली संसुधित कर दिया गया है अब यह सहाइक के रुप में नहीं बलकि A.S.O यानि सहाइक परसाखापतादकारी के रुप में जाना जाएगा प्रमोसन होगा तो सीधे आपका प्रसाखा पत्तकारी ग्रुप में अगला प्रमोसन होगा तो उसी किसंदर में ये नोटिश देखेंगे संचिप नाम क्या है अधनियम बिहार सचवाले सेवा संसुधन अधनियम 23 को कहा जाएगा और इसका विस्तान पुन्ड राजे में होगा और यहां पर देखेंगे तो बिहार सचवाले सेवा अधनियम संसुधन उक्त अधनियम में जहां जहां सहाइक सब्द अंकित है यानि जो 27 का अधनियम है यहां पर देखेंगे बिहार सच्वाले से वाधनियम दुजर साथ में जहां जहां सहाइक पद सब्द अंकी थे उसके अस्थान पर सहाइक प्रसखापत अधिकारी द्वारा सब्द अस्थापित प्रती अस्थापित किया जाएंगे इस चाहए को हटा करके यहाँ पर सखापताद्दकारी किया जाना है, यहाँ पर देखेंगे, तो आपका भिहार सगार के सचीव हैं, और भिहार अज जपल का अदिश से हैं यहाँ पर, और इसी को यहाँ पर इंगलिज में दिया गया है, जिसको बताया गया है कि तो इसके अधारपिसी में एमेंडमेंट किया गया है अब जो पहला यहाँ पर confusion है आपका कि क्या यह BPSC की दुर ली जाएगी चुकि हमने देखा बहुत सारे भीरती confusion में है कि इसका एक्जाम BPSC लेगी तो आपका confusion मैं यहाँ पर दूर कर जाता हूँ इसके लिए सबसे पहले हम लोग चलते हैं जो 207 का अधनियम है चुकि इसमें क्या बताया गया है कि 207 का अधनियम में जहां-जहां सहायक है केवल उसको यहाँ पर चेंज किया जना है बाकी यह थावत वो रहेगी तो आएए उसको भी देखते हैं यहां से confusion अबका clear हो जागा जैसे के देखेंगे साथ में यहाँ पर चर्चा जुकी गए थी कि 207 और जिवराट की नियमावली तो यह है यहां पर देखेंगे तो बिहार सचवाले सवा अधनियम यानि बिहार सचवाले सवा गठन करने है तो यहां पर देखेंगे इसमें सहायक नाम दिया गया था और शुक्यां पर चैंच किया गया है अब इस जो दूशे 7 की निमावली है इसको हम लोग नीचे स्क्रॉल करते हैं और इस स्क्रॉल करेंगा तो यहां पे मैं आपको दिखा दूँ सबसे पहला जो अपडेट है यहां पे जो आपको पहला ड तो यहां पर देखनें कि सहाइक प्रतिकारी जो है इस प्रिजनार्थ समय समय प्रहज़ित परिक्षा परिक्षा फलके धार पर भरा जाएगा यानि इसमें किलियर मेंचन है दोजरा साथ का अधिनियम में कि आपका जो है वो भरती बिहाय करमशारी जो है आयोगदर जो समय समय भरती निकाली जाएगे उसके तहट भरी जाएगे बाकि 25% आपका वो परमुसन के दोरा होता है तो वो डिपार्टमेंटल होता है लेकिन यहाँ पर किलिया मैंस हैं कि अपका विहाय करमशारी ही इसको यजिद करेगी अब जो जो णियू अमेंडमेंट है उसमें क्या किया गया है कि क्येवल अपका सहाइक पत्ब को बाकी सारा अपडेट सेम का सेम है यानि दूसरा इसमें कोई चेंजेज नहीं किया गया है तो जो लोग भी confusion में हैं कि बिहार BPSC इसका एक्जाम लेगी तो बिल्कुल नहीं लेगी इसका भी एक्जाम आपका BSSC हैं लेगी यानि करमचारी चायनाय के द्वारा और इसके तह दिसमबर आ चुका है और इसमयर भी प्राइट होने वाले हैं दूसरा चीज के क्रेयले परिचारी इसका भी दिसमबर अन तक आ जाएगा तो यह भरती आपका बहुत जल आ रही है लाश दिसमबर तक यह भरती पूरी चांस है कि आ जाएगी और अच्छे खासे पदोपे प्रोमसन भी काफी अच्छे दिये गए हैं चुकि बहुत सालों से प्रोमसन बिहार में रुका हुआ था चुकि मान्य सुप्रेम कोड में इसका मामाद चल रहा है इस विज़ा से रुका था तो इस बार वगेंसी अच्छी आने वाली है सांतिसाद आपका बिहार करमचारी चाहिने गुदर आहीं लिया जाएगा इस कंफिजन ना रहा है कि आप लोग त्यारी अच्छे से करें जो स्लेवा से आपका कि पचास उसमें रिजिनिंग पुछाता है पचीस मैत पुछा जाता है और पचीस साइंस और पचास जीए पुछा जाता है जर्नल लगर्णिस तो इसको आप लोग अधान मानिये और इसी को त्यारी किजिए और भरती आपका बहुत जल्दारी है अच्छे पदों प्यारी है बाकि यसे अपडेट्स की लगर चैनल अपने है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जूड़ जाएं मिलते हैं नए अपडेट में धन्यवाद झाल